Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel plants space. सफेद कनेर यानी White Oleander की लास्ट वीडियो में हमने आपसे शेयर किया था इसकी फलियां यानी कि जो सीड पॉड होता है, क्योंकि जो पीला कनेर होता है उसमें दूसरी तरह के बीज आते हैं और जो ये गुलाबी या इस तरह का सफेद कनेर की ये जो वैरायटी है इसमें फलियां बनती हैं और उन फलियों में ही कई सारे सीड्स होते हैं। उससे पहले ये एक ब्यूटीफुल सा बीटल हमारे सफेद कनेर पर बैठा हुआ है। ये आप देखिए, बीटल हैं, मधुमक्खियां हैं, तितलियां हैं। ये हमारे प्लांट्स के लिए ज़रूरी हैं, नेचर के लिए ज़रूरी हैं, क्योंकि ये पॉलिनेटर्स होते हैं, परागण करते हैं, पॉलिनेशन करते हैं, इन्हीं से ही सीड्स बनते हैं। इस तरह से ये पॉलिनेटर्स हमारे वेजिटेबल प्लांट्स के लिए और फ्लावरिंग प्लांट्स के लिए दोनों के लिए ही काफ़ी ज़रूरी होते हैं। तो अभी हमारे पौधे पर जो फलियां हैं यानी कि जो कनेर का जो ये सीड पॉड है ये खुलने लगा है। तो जब भी ये खुलने लगे तो समझ जाइए कि आपके पौधे पर सीड्स बनने वाले हैं। वैसे तो रेनी सीजन के बाद से ही इसमें फलियां आनी शुरू हो गई थी, लास्ट वीडियो में हमने आपसे शेयर किया था। और ये थोड़ा टाइम ले लेती हैं, कभी-कभी दो महीने, कभी तीन महीने, कभी चार महीने और कभी पाँच महीने भी लग जाते हैं। जैसे अडेनियम में होता है या चंपा यानी प्लूमेरिया की हमने आपसे सीड पॉड शेयर किया था, तो इसमें काफ़ी समय लग जाता है। तो जब ये हरे होते हैं तब ये कच्चे होते हैं, लेकिन जब इस तरह से ब्राउन होने लगे तो समझ जाइए ये पकने वाले हैं और ये खुलने वाले हैं। लेकिन कभी-कभी होता है ये खुल जाते हैं और सारे सीड्स जो हैं वो हवा में उड़ जाते हैं। तो इसको कैसे बचाना है ये भी आज आपसे शेयर करेंगे। तो जैसे कि रेनी सीज़न यानी बारिश के मौसम के बाद से ही प्लांट में फलियां बननी शुरू हो गई थी और अब फरवरी की शुरुआत हो चुकी है। अब ये फलियां हमें पकती हुई नज़र आ रही हैं। तो इसमें सीड्स हम आपसे शेयर करेंगे ही, साथ ही इनको जो है आप किसी धागे से बांध दीजिए। जैसे आपने अडेनियम में भी देखा होगा या प्लूमेरिया में भी हमने आपसे शेयर किया था कि इन फलियों को हल्का सा किसी धागे से या अगर आपके पास कोई वायर है उसकी हेल्प से इसको थोड़ा सा बांध दीजिए। जो अगर ये खुल भी जाती हैं और आप ध्यान नहीं दे पाते हैं तो सीड्स सेफ रहेंगे और ये हवा में उड़ेंगे नहीं। हमारे प्लांट पे अभी भी कलियां आ रही हैं। वैसे तो ये प्लांट ज़मीन में लगा हो तो ये पूरे साल फूल देता ही रहता है, चाहे कम चाहे ज़्यादा। सर्दियों में थोड़े कम फूल आते हैं, लेकिन जब ये पॉट में होता है तो सर्दियों में फूल देना बंद भी कर देता है। तो अभी इस पर आप कलियां भी देख सकते हैं। अभी इसमें सबसे बड़ी परेशानी आएगी इनकी प्रूनिंग को लेकर, क्योंकि फरवरी आ चुकी है और हम चाहते हैं हमारा प्लांट हेल्दी भी रहे और बुशी भी बने, यानी थोड़ा घना भी हो। तो उसके लिए क्या करना है, इसके लिए अलग से वीडियो शेयर करेंगे। अभी तो पौधे पे सीड्स हैं, तो ये जो फली है इसमें से हम आपको सीड्स निकाल के बाहर दिखाते हैं। वैसे तो जब भी फली इस तरह से खुल जाए आप उसको कुछ दिन ऐसे ही रखा रहने दीजिए, यानी कि उसमें से अपने आप सीड्स को बाहर आने दीजिए। थोड़ा सा ये ज़्यादा खुल जाती है जब ये पूरी तरह से पक जाती है। तो अभी नए नए इसमें सीड्स बनकर तैयार हुए हैं, तो इनको हमने बाहर निकाला है जिससे हमारे व्यूअर्स थोड़ा इसको देख लें। तो ये अभी थोड़े वाइट कलर के हैं, हल्का सा इसमें ब्राउन शेड आ जाता है जब ये पूरी तरह से पककर तैयार हो जाते हैं। वैसे तो अभी भी ये पक गए हैं, लेकिन फिर भी इसको आप बाहर ना निकालें सीड्स, और इन फलियों को लगभग पंद्रह दिन, बीस दिन या वन मंथ के लिए ऐसे ही रखा रहने दें। छायादार जगह पे रखें, कहीं इसको सुखाना नहीं है आपको धूप में, क्योंकि जब हरश्रृंगार के सीड्स की वीडियो हमने शेयर की तो उसमें एक व्यूअर का कमेंट आया कि उन्होंने हरे सीड्स को तोड़कर रख लिया है और धूप में सुखा कर रखा है। तो कभी भी कोई सीड आप धूप में ना सुखाएं, क्योंकि उससे सीड का मॉइस्चर यानी नमी जो है सीड के अंदर की, बीज के अंदर जो नमी है वो ख़त्म हो जाती है, तो फिर सीड जर्मिनेट नहीं होगा। तो इस बात का ध्यान रखें, छाया में ही सुखाएं। तो अभी छत पर कोई धागा नहीं रखा हुआ था, इसीलिए ये वायर रखा हुआ था, जिससे अभी कुछ दिन पहले यूफोर्बिया की हमने शेपिंग की थी। आप वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं, काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो थी। तो वही वायर ये रखा हुआ था, थोड़ा आसानी से मुड़ जाता है, तो इसी से ही हमने हल्का सा इन जितनी भी फलियाँ थी इनको बांध दिया है। टाइटली नहीं बांधा है, ये बहुत ही हल्का वायर है। तो बस एक तरह से इसमें जिससे ये खुलकर इसमें से सीड्स ना गिरें, अगर हम ध्यान ना दे पाएँ, इसीलिए हमने ये वायर की हेल्प से इनको कवर कर दिया है। आप कोई भी हल्के से धागे से इसको बांध सकते हैं। तो इसका उद्देश्य केवल यही है कि इसमें से सीड्स उड़कर बाहर हवा में ना जाएं, बेकार ना हो जाएं। बिल्कुल अडेनियम जैसे ही सीड्स होते हैं, जैसे गजानिया के होते हैं, कुछ कुछ इसी तरह ही उसके सीड्स होते हैं। तो इस तरह से आप सीड्स कलेक्ट कीजिए, उनको कुछ दिन फलियों को रखा रहने दीजिए और लगभग तीस दिन के बाद आप उनमें से सीड्स बाहर निकालें। ये सीड्स ग्रो करने का सबसे अच्छा समय है रेनी सीजन यानी बरसात का मौसम, उसमें जल्दी और अच्छा रिजल्ट मिलता है और कटिंग से भी ये ग्रो किया जा सकता है, जिसके बारे में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो मिल जाएगी, ज़रूर चेक कीजिएगा। Thank you.